हुआ हालो गाइज वेल्कम बैक टू माइच चानल सुबगा टाइम हो गया है और मैं आभी हम बाहर ब्रिश कर लिया है फेस वाश रग गया है नहाई नहीं हूँ क्योंकि मेरे को नहीं भूख लग गई कभी कभार सौब भूख जल्दी लग जाती है क्योंकि ना रात को ने चावल खाये थे हाला कि मैं एक रूटी भी खाई थी फिर भी भूख लगी तो मुझे लगा नहाना बाद में पहले खालूं क्योंकि बेबी को भी फिलाल खाना चे तो यह जाता है क्योंकि ना यह चीज थे खराब होने लग रहे थी इसलिए तो निक्स वैज की सब्जी बनेंगी आज फिर से और आप सब बोल रहे थे कि रैस्पी बताना तो इसमें रैस्पी वाली चीज है यह सारी न फ्राइगरो तड़का लगा उसमें मिला तो बस बन जाले डाल लो तो मैंने ना लड़ू तो मेरे कर दिये फिनिश और मेरा लड़ू खान का मननी जाला पेट बर जागा तो आज न में निकाले रस दूद के साथ न यह जिए रस तो जी सुबह सुबह दूद के साथ रस तो हो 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 जाई हागा मजा ही आगा तो तो अब खांगे यह ड्राइफ रूट्स में तो गाईज हमना दो तीन अपड़ा वीडियो देख ले एक अगलब टीवी में मनने मुमीन है और इदर होगी मारी सबजी रैडी तो आप जा सबूद आने के लिए अज मम्मी भी नहाई है हम दोनों जड़े पहला निकल जाओना तुम्हारा ही हो यह हो है यह तो मैं सुबह नहां के निकलती मम्मी नहाई मिलती है और बैठ जाते ना फिर तो मितने टाइम लगता है तो अब जा रहे हैं दोनों आने के लिए इधर से देखेंने के के लोगती है वानने टाइम लागा वाव मैं तो ना लिए यूम्मी को देखें नहां के आये नहीं है यह यह उच्छी है ममी सासो मम्मी नहीं नहीं आके आई है मैं ही नहीं आके आई उनसे पहले देख लो मम्मी ना लिए मम्मी कहां में मम्मी अच्छा मैं अंदर रूम में ढूना लाग रही हूँ हम अपर्ते पहले से थिसलिए रहुआ हाँ आप ए्टेपल्य नाय हुआ कितेनी देर होगी गोल रही है थोड़्य कॉंकर लागरी है मुम्मी नाली मिलते पल्या कॉंकर आल अगरी है मुम्मी अटेर थोड़ा साथ में ने चाल आगालागा शूट बाद में अगर वह ज़ना ह कि कम से होगी हम नहीं बाँ रहे हैं है लो गाइज गुड मोर्दिंग यह कैसर पर क्या बांद रखा तुमने आज है यह जो हमारा सेलेड गटने लग रहा है नास्ते में बीजब दुस्ती इतना सेलेड खिला दें मेरे को मैं क्या बताऊं है दाई बदाम बदाम खाल लिया कि अच्छा इतनी महनक कैसे है कि अच्छा रूटीन मांद रखा में अरे शुहानी आते है इसका टाइम चेंज करना पड़ेगा इसका अपने मेरी आंख फुल जाते है वहीं नेद का टाइब होता है यह साथ हो जाती तो भी आंख फुल जाती है यह दस विजाए तो भी खाना खा लिया है गाईज और खाना खाके थोड़ी देर रेस्ट करूंगी उसके बाद मैं एक दो सूट जो पड़ा है अब मेरे को टाइब मिला अगर तब्यत सही रही तो उनकी बनाओंगी मैं वीडियो यह वीदर खाके लेट गए मेरे भी हैर वास सूख ही गए कितने अब देर होगे मेरे को लप एवे ममी तो मित पर लई सुखा गी मैं आई ना जब ना आ गये मित पर लेवाल कुनी माफाई हो मैं कमर आप आप है यह देख लो भी भाव हाट चुकी है तो मित आरा मराम तक पड़े पर रह जारा मराम तना आए जाए तो फटा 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 यहां पर पांडा अपने बाल शुका रहे है यह क्या लगा रहे हूं अच्छा दोक्तर से बात हुई थे अभी मेरी क्या रहे है बुल सारी चीजे ठीक है बस बुल नैचुरल पेन का इंतजार करो कोई ऐसी गवराने की बात नहीं है सब कुछ नूर्मल वह सब कुछ आप बड़े डोक्टर हो ना तो लिखा था ना रिपोर्ट में अच्छा बाब की चिजों का डर था मुझे की पताने क्या मिलेगा चार टेस्ट करवाय थे वाई हमने चारों की चारों टेस्ट बिल्कुल नॉर्मल रिपोर्ट है कोई दिक्कत नहीं है बिल्कुल काचे आज अहा ध मैं एक रोटी कंकाही थी नौने चारों तो छफाना वाना शायद कुछ नहीं खाते कुछ टाइम पहले तो मैं जहामें धाय रोटी आथी तेन गाति दो ही खाई इस डर्के मारे की यह पतानी इंगमी काणी andare पता चले PlayStation नहीं खानी थी क्यूंग Cream कि देख लोगा इसके रीने सब्सक्राइब कर दो कि नेल पिंट भी लगा दोगे नेल पिंट भी लगा दोगे आपके नापने फराव है अच्छा आइसे पाटती है यह बुरादे की तरह हो रहे हैं अरे सोफ्ट नहीं है यह सोफ्ट है यह फॉफस पढ़ रहे हैं तो बैस हो गया दुपहर का टाइम और मैंने डाल गया यह सोट इसके मेरे को वीडियोज निकालने थी बहुत ही सिंपल स के साच शूट यह बहुत ही प्यारा है यह देख लीजी यह अगे कडहाई है इस भी दूपत्टा कंट्रास्ट रॉंफ बहुत ही अच्छा लग रहा है यह देखेए कलर कम्बिनेशन तो सिंपल सोबर सा बहुत ही वियारा प्योर कोटन का है विपने के बिना अधूरा है और आप लोग मेरे को चूडा बोलते हो कि दिदी हाथ में कुछ डाल लो या गले में कुछ डाल लो गले में मैं इसलिए ने डाली हूं रात को सोती हुना तो पूरा वंगल सुतर चैनना बिल्कुल यासी गले के हो जाते हैं मुझे ऐसा लगता है कि मेरा जी घुट रहा है तो सिर्फ प्रेग्निंसी तक मैंने इसलिए निकाल रखे कि एक बार डिलीवरी हो जाए उसके बाद फिर मैं दुबार से पहनूंगे और चूडा भी इसलिए कि न मेरे को आप बहार थे तब मैंने वैसे वीडियो बनाई थी पर न फुल लूप नहीं दिख रहा था अच्छे से शिशे में दिखा यतना अच्छा दिखा नहीं तो आप दिखा दूँ यार माँ पदली आ जाओंगी न बहारे से फिर्मस्त लगेंगे सुट पर ये कलर अच्छे मैंने कुछ डाली नहीं रखा हो बदल बहुत ही कमफोर्ट फील हो रहा है और अच्छा भी लग रहा है आपको यसा लग रहा है अच्छे है ना दुपट्टा भी अच्छा लग रहा है और फिसलने वाला नहीं है तो आप कैसे भी सर पर रख सकते हूं वहाँ मुझे बीच में ऐसे लग रहा था कि मुझे यहां पेन हो रहा है तो जो जल्दी काम हो जाना था एक डेड़ बीच एक डेड़ गंटा बीच में मैंने रेस्ट लेलिया में लेट गी उसके बार फिड वीडियो वगेरा करी एडिटिंग तो भी बाकी है और इनका मन कर रहा है शब जालड़ काने का यह खार है अबने शक्कर जॉब तो घवर बैस अब कर आपने चाओल हमने टो पादिया मने ममी यह जब हैं अब मिल्यां जाना चाहे थाराम की विग प्लत कर दोगे दी पाराय फ्ट कर दो यहां जिए ए और यह जिए अज यहां जो क्वाना डून जाते जाते हैं तो हम दिन में खा रहे हैं और सामने खुद काई ब्लोग देखके ना हमें हसी आ रही है कुछ बात चल रहे हैं और मोसम हो चुका है थोड़ा सा ठीक मुझे लगा बारिश आएगी दूप गई दूप चलेगी इस मित्तु दो चलेगे फैक्टरी मेरे को ममी को भी बोल रहे हैं कि तुम लोग चलो पर क्योंकि ना इतनी दूप इतनी गर्मी हुमस हो रखिया है और म अब लुक्त शायद हमारे फ्लोर से उपर वाले फ्लोर पर काम चल रहा है उससे उपर वाले पर आप लोगों को इसमें भी आवाज जा रहे होगी तना ज्यादा शोर हो रहा है सिरदर्द हो गया तो जब तक बंद नहीं होता है तब तक व्लॉग नहीं कर रही क्योंकि मांगी थे ना नहीं मांगी वापिस दे तो फिर अब बनगी तो खाऊं तो भी अच्छा तो भाई जपी लेके जा रहे हैं इनको गुमाने के लिए और यह अभी कर रहे हैं पता नहीं क्या कपड़े को लेके शैटिंग बना रहे हैं कुछ यह जब तर चींज कर देंग मम्मी कुछ किचेन में कारवाई कर रहे हैं दूट गरम कर रहे हैं दही जमारें दही इदर पांडा फिर कैसा लग रहे तुम्हें को के अमरी सासु देख लो कितने किलो मिट्य आगे चल दी हम से हर चीज में आरते हो तुम हर चीज में हैं मेरे जादा तेज़ चलती हो ना बच्पन में तुम वह रूंगस करकर के जिते हो यह वह बोलते हैं उसको अब प्रेग्ट हो गे ना कभी अगले जनम में लेडी बढ़े तो चीजे समझ में आएंगी अच्छा ऐसे गूमते हैं जो ज्यादा स्पीड से गूमते हैं जो निच कि वह नीचे चक्कर काट रहे हैं तो मम्मी तो वैसी करते हैं मैं तो सोड़ा साइट तो गूम गया है जाइस यह इतने धोके बाज इंसान है दो चक्कर के टवाके आगे और मेरे को मम्मी को बोले अब तुम दुन्हों सासु भू चक्कर कातों मैं तेरा तो तुम चलो आज हम हारे निया जम पूरे तीन चक्कर लगा कायों और हमारा चकर कोई छोटा मोटा चकर ना होता दो डाई किलो मिट्र हो जाता है चकर लगाना इतनी हुमस इतनी गर्मी में भाई हिम्मत है सच मैं कती बुरा हाल हो लिया थोड़ी दिर बैठकर पसिनने सुखाओंगे हम डिनर की चारी करें है 27 रात का टाइम हो गया है सोने का और भूम भी आय थे डिनर भी कर लिया था डिनर में आज कुछ स्पेशल सब्जी बनी थी तो वो देखना मीत्तु वाले व्लॉग में जो कि दिन में आता है तीन बजे उसमें आपको पता चल जाएगा रेस्पी श यहां ठीक ठाग बना लेते काम चला लेते हैं आप लोगों को काफी हैल्प मिलती है तो बस आज का दिन कुछ ऐसा साई था उस तो हमारे आंपे काम चल रहा है न तो उस वजह से आधा दिन तो मारा बैसी जिर में दर्द रहता कुछ काम नहीं और बहुत प्यारे-बैरे कम कुमेंट कौन सा वाला था स्की शोट लिया था मित तु दिन में आप लोगों के कमेंट बढ़ रहे थे बहुत ही ब्यारे एक का तो कमेंट ऐसे आ रखा था मेर को याद नहीं क्या पढ़ा थे बताना की डेली मातल मैं कोई लड़की थी जो पेसे जैसे जो पेसे जाती तो छोटे बच्चे हैं उसकी बिलकुल मर्दब बच्चे जाते पूछते हैं आज दीदी के बेबी हो गया था निकालना आता नहीं है जैसे टीव घरा में एकसाइटमेंट बदा रहे हैं मतलब बड़ों को तो है कहरी तो पोने वाली दादी को कितनी एकसाइटमेंट है त बीजुली तो पस यह लोग जब मित्तु पढ़के बता रहे थे ना तो मुझे यह दा गया व्लॉग में बोलूगे अब इतने सारे कमेंट है ना मुझे पता नहीं किसका क्या है बाकी देखो मैं सबके ही कमेंट आप अगर इदर देखोगे ना हर किसी के कमेंट मैंने सब्सक्राइब कोई बोला लड़की होगा जो भी हो वस हैल्दी हो ऐसे अपना प्यार बिनाए रखना मिलेगा आपसे नेक्स्ट व्लॉग में कल वाले में और आज ममी के साथ दो चैलेंज करें दोना ममी ना रा दिया रेस वाले में तो खैर चलने वाले में तो मैं क् substrate के आए उले लुग हो धनिक में तो मैं चारी मार को साथ और बहाघ को अज़कर वाले रेसे वाले में तो